कुछ दिन पहले की बात है जब एनकाउंटर को लेकर सूबे की सियासी तपिश बढ़ी हुई थी। अखिलेश…एनकाउंटर को लेकर योगी सरकार पर सवाल पर सवाल दाग रहे थे। कभी सुल्तानपुर एनकाउंटर के मुद्दे पर तो कभी बहराइच एनकाउंटर पर। सपा मुखिया एनकाउंटर पर सवाल उठाते रह गए, योगी सरकार और पुलिस को सुनाते रह गए और यहाँ सीएम योगी के गढ़ गोरखपुर में ही सैफ का हाफ एनकाउंटर हो गया। अस्पताल के बेड पर लेटा ये शख्स सैफ ही है, जिसे गोरखपुर पुलिस ने मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार किया है। एनकाउंटर के दौरान उसे पुलिस की गोली लगी, जिसके बाद उसे इलाज के लिए अस्पताल में पुलिसकर्मी लेकर गए। बताया जा रहा है कि 8 नवंबर की रात एसपी नॉर्थ जितेंद्र कुमार श्रीवास्तव के नेतृत्व में पुलिस टीम गश्त कर रही थी, तभी गणेशपुरम मनीराम हाईवे पर आरोपी से पुलिस की मुठभेड़ हो गई। इस दौरान पुलिस की फायरिंग में बदमाश पैर में गोली लगते ही वहीं जमीन पर गिर गया, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को घायल हालत में पकड़ा और सीधा अस्पताल ले गई। पकड़े गए अपराधी सैफ पर कपड़ा व्यापारी की हत्या का आरोप है। जानकारी के मुताबिक 5 नवंबर की रात जब व्यापारी अनिल गुप्ता दुकान बंद कर अपने घर लौट रहे थे, तभी बदमाश ने सोने की चेन लूटने के लिए चाकू से उनका गला काट दिया, जिसमें व्यापारी की मौत हो गई।
आज देर रात्रि थाना प्रभारी चिलुआताल मैं एसओजी टीम के साथ गणेशपुरम मनीराम हाईवे पर गश्त में मशगूल थे। उसी समय एक अभियुक्त जिसका नाम सैफ सन ऑफ मोहम्मद रईस है, उसको पुलिस मुठभेड़ में गिरफ्तार किया गया। अभियुक्त के बाएं पैर में गोली लगी है। अभियुक्त के कब्जे से एक 315 बोर का तमंचा मय कारतूस से बरामद किया गया है। इसके अलावा अभियुक्त के कब्जे से एक मोटरसाइकिल, एक मोबाइल फ़ोन एवं हत्या में प्रयुक्त चाकू भी बरामद किया गया है। महत्वपूर्ण बात यह है कि हत्या के अभियुक्त के कब्जे से एक सोने की चेन बरामद की गई है, जो मृतक अनिल गुप्ता की बताई जा रही है, जिसके विषय में थाना चिलुआताल पर पूर्व में ही मुकदमा अपराध संख्या 831/24 पंजीकृत है।
फिलहाल आरोपी को उसके किए की सजा पुलिस ने हाफ एनकाउंटर में दे दी है। इसके साथ ही पुलिस ने सैफ के पास से लूटी गई सोने की चेन, हत्या में इस्तेमाल चाकू, तमंचा, कारतूस, मोबाइल और बाइक बरामद की है।